एक आशावाद का कलर है तो यह संपूरनत्ह आशावादी फिल्म है और बहुत मतलब जो सूरज की किरिने सुबसुबा आती हैं और अच्छे हमारे में जो ए या डी अगर वो नहीं है जिवन सत्व तुम मिलता है तो वैसे ये फिल्म देखने के बाद ए और डी और सारी काफी जिवन सत्व मिलेंगे देखने के लिए बहुत बढ़िया फिल्म ह है अगार्डिंटी वह मैंने काम किया है रिशीकिश जोशी इस प्लेइंग गौरीज फादर मामा आ एंप लिए एक रेड़ स्पॉट हूं जो पूरी यलो में एक रेड़ स्पॉट अगर कोई है तो मैं हूं समाज का निगेटिव तत्व जो यह है उसको में रेप्रेजें बाकि सारे बहुत ही जबरदस्त किरदार हैं इसमें मराथी फिल्म इंडिस्ट्री के मराथी स्टेज की काफी होनहार और बहुत ही जबरदस्त कलाकार इसमें हैं महेशली में बहुत ही जबरदस्त सिनेमाटोग्राफर हैं खुद वो मेरे अच्छे दोस्त हैं वो ऐसा सब्ज सब्जेक्ट लेके आना लोगों के सामने ये बड़ा कठीन होता है कि चालू गाड़ी में तो कोई भी चड़ सकता है बड़ा ऐसी ऐसा एक तेजस भी सब्जेक्ट लेके आए हैं और लोगों के सामने रखें और लोगों उसको सरा है क्योंकि इंदे फिल्म इंडिस्टी के का कि उसका में शब्दों में वरणन नहीं कर सकता हूँ लोग देखने के बाद निश्चित इस फिल्म को सराएंगे 100% और लोगों को ये फिल्म बहुत अच्छे लेगे बहुत सालों के बाद ऐसे फिल्म करने को मिली है और मैं इस फिल्म का एक पार्ट हूँ, एक भाग हूँ मैं अपने आपको भागिशाली समझता हूँ मैं इस फिल्म का पार्ट हूँ So I am really thankful to both the producers इरितेश देश्मुक जी जो जिनकी Mumbai Film Company है और Viva Entertainment का मैं शुक्र गोजार हूँ कि मैं ये फिल्म में हूँ और महिश लिमाएगा और मरणाल किलकरनी हैं, उपेंद्र लिमाए हैं, रिशिकेश चूशी हैं और गवरी जो में किरदार कर रही है सच कहूं तो इस फिल्म से मुझे बहुत कुछ सेखने को मिला उस लड़की के किरदार से कि हम लोग इतने सब कुछ हैं हमारे पास इश्वर ने दिया हुआ और सुबह उत्तिय भगवान के पास हाथ जोड़ के बोलते हैं मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है और जिनको थोड़ा सा कुछ कमी दे के बेजा है हमारे पाइंट अफिस है उनके पाइंट अब से वो पूर्ण है वो लोगों ने हम कोई सिखाया कि भईया आपके पास इश्वर ने सब कुछ दिया है फिर भी रो रहे है और कैसे जिन्दगी जी सकते हैं आप इसका उत्तम उधारन है ये फिल्म और किस से जीनी चाहिए और किस तरह से जीनी चाहिए किस पॉजिटिविटी से जीनी चाहिए और हर आदमी कुछ न कुछ कर सकता है इतनी जबरदस इतना जबरदस संदेश है इस फिल्म में इसलिए मैं आपको बागिशाली समझता हूँ इस फिल्म का पार्ट हूं, थांक्यू बेरे मच्छ, सौंग के बारे में रिशिकेश अच्छी बात करेंगे